हेलो दोस्तों, तो दोस्त आप में से जो भी टेंथ पास हैं, मुझे लगता है आप में से लगभग 99.9% जो इस वीडियो को देख रहे हैं वो टेंथ पास होंगे, उनके लिए बहुत अच्छी जॉब है। जो भी टेंथ पास हैं वो कांस्टेबल के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आप में से जो भी ग्रेजुएट हैं वो एसआई के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपके कोई कंफ्यूजन ही नहीं है कि भैया मैंने बीटेक करी है, मैं कॉमर्स बैकग्राउंड से, आप कहीं से भी हो, बस आप ग्रेजुएट हो तो आप एसआई भर सकते हैं। और अगर आप ग्रेजुएट अभी पूरे नहीं हुए हो, इलेवन ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन के ईयर में हो तो आप कांस्टेबल भर सकते हैं। ये दो वैकेंसी इस समय रेलवे में निकली हुई है, अच्छी जॉब है, salary अच्छी है। कांस्टेबल में चालीस के आसपास salary पड़ जाती है और एसआई में साठ हजार के ऊपर salary पड़ती है। स्टेशन के पास ड्यूटी रहती है हमेशा, आपको कहीं इस तरह से धूप में घूमना फिरना ज़्यादा नहीं है। स्टेशन एरिया में ड्यूटी रहती है ज़्यादातर और शिफ्ट वाइज जॉब चलती है। जैसे नॉर्मल पुलिस में क्या होता है, चौबीस घंटे की नौकरी हो जाती है, ऐसा इसमें नहीं है। शिफ्ट वाइज जॉब चलती है, आठ घंटे की शिफ्ट होती है, सोलह घंटे का रेस्ट होता है, सात से दस दिन के बीच में आपको एक रेस्ट दे दिया जाता है। पाँच साल लगभग एक जगह पोस्टिंग रहती है, उसके बाद आपका ट्रांसफर कर दिया जाता है दूसरे स्टेशन पर। कोई खास दिक्कत नहीं आती, अच्छी जॉब है। इसके फॉर्म निकले हुए हैं, ठीक है। अभी पंद्रह अप्रैल से चौदह मई तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे। अब आपसे पूछेंगे कि भाई साहब इसकी ऑफिशियल वेबसाइट कहाँ है जहाँ पर जाकर हम फॉर्म भर सकते हैं, तो वो ये लिखी हुई है R R B apply dot G O V dot in. वरना आप गूगल पे जाना, सरकारी रिजल्ट वेबसाइट खोलना, उस पर आप जाओगे तो आपको ये सब मिल जाएगा, है ना। मैं इतनी उम्मीद तो करता हूँ देखो कि आप जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो, दसवीं पास हो तो कहीं ना कहीं से तो ये निकाल ही लोगे। भाई वेबसाइट आ गई, अब आप भर लोगे फॉर्म, है ना। फॉर्म भरने में कुछ कंफ्यूजन होते हैं, मैं बनाना चाहता था उसके ऊपर वीडियो, पर मुझे लगता है मैं बना नहीं पाऊंगा, है ना। जॉब से थोड़ा सा समय कम मिल पाता है, कुछ दिक्कतें हैं ऐसी, घर पे कम रह पाता हूँ मैं, है ना। और जो वैकेंसी की बात करी जाए तो एसआई की है चार सौ बावन पोस्ट, थोड़ी सी कम है, और कांस्टेबल की है बयालीस सौ आठ पोस्ट, ठीक। स्टेजेस आपके सामने चार स्टेजेस रहेंगी। सबसे पहले सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, उसके बाद क्या होगा आपका फिजिकल, उसके बाद क्या होगा आपका मेडिकल, और उसके बाद क्या होगा आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। सिर्फ एक ही आपका रिटन एग्जाम होगा, कई एग्जाम नहीं होंगे, ठीक, सिर्फ एक ही होना है। अब मैंने इस तरह से टेबल बना दिया है, एक तरफ एसआई का और एक तरफ कांस्टेबल का। लड़कियां भी इसमें बहुत फॉर्म भरती हैं, आपने खुद से देखा होगा, आप लोग जो भी ट्रेन से ट्रेवल करते हो आपने देखा होगा कि जब आप स्टेशन एरिया में मतलब आरपीएफ में लड़कियां भी अच्छी खासी रहती हैं, वो इस वजह से क्योंकि इसमें कुछ परसेंट सीट लड़कियों के लिए रिजर्व भी रहती है। तो एजुकेशन की बात करी जाए तो कांस्टेबल के लिए एजुकेशन है टेंथ प्लस और एसआई के लिए है ग्रेजुएशन, ठीक। बी वन कैटेगरी का यानी स्टैंडर्ड का मेडिकल है इसमें, बाकी इसमें नॉक नीज वगैरह ये सब नहीं चलेंगे, आंखें वगैरह भी सही होनी चाहिए। एक रेलवे में बी वन कैटेगरी क्या होती है ये आप गूगल पर सर्च करके देख सकते हैं। जैसे लोको पायलट में ए वन कैटेगरी का होता है, ऐसे ही इसमें बी वन कैटेगरी का होता है। अट्ठारह से अट्ठाईस साल इसमें उम्र मांगी है, बाकी एज रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगा, नोटिफिकेशन में सब दिया हुआ है।
तो एक सौ, देखो दोनों अब एग्जाम में सिमिलरिटी क्या है, सेम चीज़ें क्या है मैं बताता हूँ। मैं आपको अभी इस वीडियो में आगे चल के syllabus भी बताने वाला हूँ। कंप्लीट syllabus लिख लिया मैंने सभी सब्जेक्ट का, ठीक है। syllabus सेम होने वाला है एसआई और कांस्टेबल का, सिर्फ क्वेश्चंस के लेवल में अंतर आएगा, है ना। मेडिकल सेम हो गया, एज सेम हो गई, क्वेश्चन भी दोनों में सेम आएंगे। 120 सवाल होंगे आपके पास और 90 मिनट का समय होगा, ठीक। नेगेटिव मार्किंग होगी वन थर्ड की और नॉर्मलाइजेशन भी होगा। अब जो बच्चे नॉर्मलाइजेशन नहीं समझते क्या होता है, नॉर्मलाइजेशन ये होता है कि कोई भी एग्जाम Railway का कई दिनों तक चलते हैं, आज दो तीन शिफ्ट में चले, कल दो तीन शिफ्ट में चलेंगे, इस तरह से हफ्ते दस दिन में जाकर एग्जाम कंप्लीट हो पाते हैं, क्योंकि बच्चे ज़्यादा फॉर्म भरते हैं, ज़्यादा बच्चे फॉर्म भरते हैं। तो अब कुछ शिफ्ट ऐसी रही होंगी जो हार्ड होंगी और कुछ शिफ्ट ऐसी रही होंगी जो कैसी रही होंगी, ईजी रही होंगी। अब जो हार्ड रही होंगी उन बच्चों के कम मार्क्स आएंगे और जो ईजी रही होंगी शिफ्ट उन बच्चों के ज़्यादा मार्क्स आएंगे। तो इस चीज़ को बराबर करने के लिए नॉर्मलाइजेशन होता है। हार्ड वाले बच्चों के कुछ मार्क्स बढ़ा दिए जाते हैं, ईजी वालों बच्चों के जो नंबर आते हैं कुछ मार्क्स घटा दिए जाते हैं। जरूरी भी नहीं घटाएं, उतना भी रख सकते हैं और हार्ड वालों के बढ़ा सकते हैं। ये होता है नॉर्मलाइजेशन कि सभी को नॉर्मलाइज कर दो, बराबर कर दो। अब बात करी जाए किस सब्जेक्ट से कितने सवाल आएंगे, तो मैथ के आएंगे 35 सवाल, रीजनिंग के आएंगे 35 सवाल और जनरल अवेयरनेस के आएंगे कुल मिला के 50 सवाल। मैं अपनी पर्सनली बात करूं, देखो मेरी जीके बहुत कमज़ोर है, मेरे तीन सब्जेक्ट अच्छे हैं, मैथ, रीजनिंग, साइंस। Railway में लोको पायलट में ये चीज़ें पॉजिटिव चीज़ थी मेरी, है ना, उसमें जीके कम आती है। पर यहाँ पर आरपीएफ में आपको जीके अपनी अच्छी रखनी पड़ेगी क्योंकि 50 नंबर की आ रही है, इसमें पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी और साइंस भी आएगी, इसमें बेसिक साइंस भी आएगी, करंट अफेयर, सभी चीज़ें आएंगे, तो आपको जीए अपनी मजबूत रखनी पड़ेगी। अगर फिजिकल पैरामीटर्स की बात करी जाए, क्योंकि आप में से कुछ बच्चे तो शुरू में ही रिजेक्टेड हैं, कुछ की हाइट कम होगी, है ना, इस वजह से। तो अगर बात करी जाए सबसे पहले एसआई की, तो एसआई में मेल की 165 सेंटीमीटर और फीमेल की एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट मांगी गई है। वहीं कांस्टेबल में भी सेम है, मेल 165 और फीमेल एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। कुछ लोगों को छूट है, रिलैक्सेशन है, और नोटिफिकेशन में सभी चीज़ें बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट क्लियर दी हुई हैं। चेस्ट की बात करी जाए तो 80 सेंटीमीटर चेस्ट मांगा है और फुलाने के बाद वो पिचासी सेंटीमीटर हो जाना चाहिए। ये सिर्फ मेल्स के लिए है, फीमेल्स के लिए चेस्ट नहीं मांगा गया है। दौड़ की बात करी जाए तो मेल 1600 मीटर है, ये मेल्स के लिए है, है ना, और जो 800 मीटर दौड़ है ये सिर्फ फीमेल्स के लिए है। तो जो मेल कैंडिडेट हैं उनको एसआई के लिए जो बच्चे आएंगे उनको 1600 मीटर कंप्लीट करनी है 6 मिनट 30 सेकंड में, और जो कांस्टेबल के लिए बच्चे आएंगे उनको 1600 मीटर कंप्लीट करनी है 5 मिनट 45 सेकंड में। वहीं फीमेल्स कैंडिडेट भी आएंगी जिनको 800 मीटर की दौड़ पूरी करनी है, तो जो लड़कियां एसआई के लिए आएंगी वो उनको 800 मीटर 4 मिनट में कंप्लीट करनी है, और जो कांस्टेबल के लिए आएंगी उनको 800 मीटर 3 मिनट 40 सेकंड में कंप्लीट करनी है।
बार बार चांस नहीं दिए जाएंगे, पर जो लॉन्ग जंप और हाई जंप है इसमें आपको दो चांस दिए जाएंगे। मान लीजिए एक चांस में आप नहीं कूद पाते हैं, कुछ गड़बड़ हो जाती है, तो अगला चांस। लॉन्ग जंप मैंने लिखा हुआ है, ये जो 12 फीट है एसआई की बता रहा हूँ, ये मेल्स के लिए है और तीन फीट नौ इंच फीमेल के लिए है। अगर आप कांस्टेबल की भर्ती के लिए आ रहे हैं तो आपको 14 फीट की लॉन्ग जंप करनी पड़ेगी अगर आप मेल हैं, और अगर आप कांस्टेबल के लिए हैं और फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपको 9 फीट कूद कर दिखाना पड़ेगा। हाई जंप की बात करी जाए तो एसआई में मेल्स को तीन फीट नौ इंच कूदना है, जबकि कांस्टेबल में मेल्स को चार फीट कूदना है, यानी पापा का परा बन के उड़ जाना है। फीमेल्स की दोनों जगह सेम है, तीन फीट हाई जंप। ठीक है, उम्मीद है इतना अभी तक समझ में आया होगा। अब चलते हैं आगे syllabus पर। syllabus में देखने से पहले जरा मैं आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ। आपने जरा यहाँ पर syllabus देखा, मैथ देखी, रीजनिंग देखी और जनरल अवेयरनेस देखी। मैं आपको एक बुक दिखाता हूँ जो आपके सबसे ज़्यादा काम आने वाली है, और वो बुक है ये। ये आती है वन लाइनर अप्रोच के नाम से, ठीक है, सामान्य ज्ञान आती है, हिंदी में भी आती है, इंग्लिश में भी आती है। किरण पब्लिकेशन की है ये, ठीक है। इस पे आपको गांधी जी का फोटो मिलेगा, ठीक। इसमें आपको मतलब जी के आपकी इससे कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है आपको, क्योंकि अभी आपको मैं जब syllabus दिखाऊंगा ना तब आपको समझ में आएगा। कला, संस्कृति, कंप्यूटर, ठीक है, पर्यावरण, सभी चीज़ें पूछी जाती हैं। किरण को मैं क्यों फोकस में रखता हूँ, आप में से बहुत से लोग सोचेंगे कि यही बुक बताता रहा, तो वो इसलिए क्योंकि इनका टारगेट Railway होता है। इनका टारगेट हर एग्जाम नहीं होता है कि टीचिंग का भी एग्जाम हो गया, एसएससी का भी ना, हर एग्जाम नहीं, मेन फोकस Railway होता है, बाकी जो करते रहे, ठीक है। ये बुक आपको जितने रुपए की भी हो, टू सिक्स नाइन पड़े हुए हैं, ढाई सौ के आसपास पड़ जाएगी। अब इसमें आपकी सारी चीजें हैं, साइंस भी है, हिंदी इंग्लिश दोनों में ये बुक मिल जाएगी आपको, वन लाइनर अप्रोच के नाम से है। ये बुक इस एग्जाम के लिए बहुत बेनिफिट है। मैंने आपको ये बुक एएलपी के लिए नहीं बताई होगी, है ना, मैं ये बुक आपको बता रहा हूं किसके लिए, आरपीएफ के लिए, क्योंकि आरपीएफ में जो जीके का वेटेज है वो थोड़ा सा ज्यादा है, ठीक। साइंस की मतलब साइंस भी पूछी जाती है और साथ ही साथ जीके भी पूछी जाती है, वो इसमें कंप्लीट है, है ना। इसके अलावा देखो मैथ है पैंतीस नंबर की और रीजनिंग है। मैं आपको मैथ की भी किरण पब्लिकेशन की बताता हूं, बताता हूं ना, ये अंकल बने रहते हैं, किरण पब्लिकेशन लिखा रहता है, बड़ी ही मोटी किताब है, देखो कितनी मोटी किताब है। मैं पेज बताता हूं इसमें कितने पेज हैं, बारह सौ बत्तीस पेज की किताब है ये, बारह सौ बत्तीस पेज की। अब मैं आपको ये बुक क्यों समझाता रहता हूं वो समझो जरा। इसमें आपका एएलपी का एग्जाम कवर होता है, आरपीएफ का एसआई कवर होता है, आरपीएफ का कांस्टेबल कवर होता है, जेई कवर होता है, ग्रुप डी, एनटीपीसी, इसके अलावा पैरामेडिकल और भी अन्य पोस्ट, मतलब कुल मिलाकर Railway के लिए अगर आपने ये बुक ले ली तो आपको बार-बार अलग बुक्स नहीं खरीदनी है। सेम चीज है, और सेम अप्लाई होता है रीजनिंग के लिए भी। रीजनिंग की भी देखो, रीजनिंग की भी सेम बुक है। ये यहाँ पर आपको फोटो मिलेगा, किरण पब्लिकेशन लिखा मिलेगा, लगभग उतने ही पेज की है और इसमें ये सभी एग्जाम कवर है। साथ ही साथ आज तक के आए हुए सभी क्वेश्चन टॉपिक वाइज हैं विद आंसर। तो अब आपने मान लो एएलपी का फॉर्म भरा, जेई का आएगा जेई का भरेंगे, एनटीपीसी का आएगा एनटीपीसी का भरेंगे, एसआई का आ गया एसआई का भर देंगे। तो अब आपको अलग अलग से बुक्स थोड़ी लेनी है, एक ही बुक सबका काम चलाएगी। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक वैसे दे देता हूं, पर आप चाहें तो फ्लिपकार्ट पे सर्च कर लें, अमेजन पे सर्च कर लें, या फिर किसी भी बुक सेलर के पास पहुंच जाएंगे। ये आपको लॉन्ग टाइम में सस्ती पड़ेगी। क्यों? क्योंकि आपको अलग अलग एग्जाम के लिए अलग अलग बुक्स नहीं लेनी। अब जो आपके सामने लिखा हुआ है ये मैथ का, रीजनिंग का कंप्लीट syllabus लिखा है, नीचे जीके का भी लिखा है, अभी दिखाऊंगा भाई, मेरे कैमरे में इतना ही आ पा रहा है। आपको क्या करना है, जब मैथ के नोट्स बनाओ तो पहले पेज पे मैथ का कंप्लीट syllabus लिख लेना है। जब रीजनिंग का रजिस्टर बनाओ तो पहले पेज पे रीजनिंग का पूरा syllabus लिख लेना है। उसके बाद एक by one by one topic by topic आपको कंप्लीट करते चलने हैं और जो जो टॉपिक कंप्लीट होते जाएं उन पर टिक मारते हुए चलना है। इससे क्या होगा, इससे आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा कि मेरा कौन सा टॉपिक हो गया और कौन सा टॉपिक मेरा बचा हुआ है। बहुत से बच्चे पीडीएफ मांगते हैं, बहुत से बच्चे स्क्रीनशॉट लेते हैं, कोई फ़ायदा नहीं होता, लिख के दे देता हूँ। स्क्रीनशॉट आपके फ़ोन में पड़ा रह जाएगा, पीडीएफ आपके फ़ोन में पड़ी रह जाएगी, कभी काम नहीं आएंगे। काम क्या आएगा, जो आप अपने हाथ से लिखोगे वो काम आएगा। syllabus लिखो, syllabus में टॉपिक वाइज आप पढ़ाई करो, टॉपिक वाइज। इससे क्या होगा, आपको पता रहेगा कि मेरा अभी एवरेज वाला टॉपिक छूटा हुआ है। इससे आपको पता रहेगा कि मेरे को ये टॉपिक कमज़ोर है, मेरा ये टॉपिक स्ट्रांग है, ये फ़ायदा होता है। तो 35 नंबर की मैथ और 35 नंबर की रीजनिंग और syllabus आपके सामने मैंने दिखा दिया। एसआई का भी यही syllabus है और कांस्टेबल का भी यही syllabus है, सिर्फ अंतर रहेगा पेपर में लेवल ऑफ क्वेश्चंस पर। थोड़ा सा कांस्टेबल का थोड़ा सा इजी रह जाएगा लेवल, इजी टू मीडियम, और एसआई वाला मीडियम टू हार्ड हो जाएगा। ये देखो जनरल अवेयरनेस 50 नंबर की है, इसमें आपका environment, society, current event, history, culture, geography, economics, polity, constitution, sports और जनरल साइंस, ये सभी कवर हो जाएंगे। यानी कि काफ़ी सारे सब्जेक्ट हैं इन 50 नंबर के लिए। बहुत से बच्चे आप में से ऐसे होंगे जो बहुत पहले से तैयारी कर रहे होंगे, है ना, कुछ एसएससी की तैयारी कर रहे होंगे, कुछ दूसरे एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे, तो उन बच्चों को इसमें बेनिफिट मिलेगा। और जो बच्चे ऐसे होंगे जो अभी नए नए होंगे, यानी कि अब तैयारी शुरू करेंगे, तो जहाँ तक मैं मानता हूँ वो जनरल अवेयरनेस में कहीं ना कहीं थोड़ी सी मात खाएंगे, थोड़ा सा पिछड़ेंगे। ठीक, तैयारी आपको कैसे शुरू करनी है मैंने आपको बताया। सब्जेक्ट वाइज आप अपने रजिस्टर बनाइए, हिस्ट्री के पढ़ रहे हैं तो हिस्ट्री के अलग रजिस्टर बनाइए, ज्योग्राफी का अलग। कोई यूट्यूब चैनल पकड़ लीजिए, बुक्स ले लीजिए और या फिर कोचिंग लगा लीजिए। बुक्स से डेली पढ़ते रहिए। कई बार क्या होता है, आप यूट्यूब चैनल से पढ़े, बुक्स में क्या होगा, जो मैं बता रहा हूँ किरण पब्लिकेशन की, इसमें आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मिलेंगे। तो आपने मान लो टॉपिक पढ़ा एनालॉगीज। तो इसमें आपको पता रहेगा जब आप बुक के इसमें क्वेश्चन कर लेंगे कि मेरे सामने, जैसे आप एसआई की तैयारी कर रहे हैं और आपने एवरेज का क्वेश्चन करे, एवरेज आपने टॉपिक पढ़ा यूट्यूब से या कोचिंग से, अब आप बैठ जाएंगे, किताब खोलेंगे और देखेंगे कि एसआई आपकी तैयारी चल रही है, तो एसआई का देखेंगे कि पहले एवरेज से एसआई के पेपर में किस तरह के सवाल आए हैं, आप उनको कर पा रहे हैं। जब आप करेंगे तो आप में कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा, आपको लगेगा कि हाँ मैं ये कर पा रहा हूँ या फिर ये बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है, थोड़ा सा आपको मोटिवेशन मिलेगा और आप बहुत अच्छा कर पाएंगे। तो ये हो गया आपका कंप्लीट syllabus, आप इसको नोट कर लीजिएगा। इसके अलावा एग्ज़ाम की मैंने आपको डिटेल बता दी। उम्मीद है जो मैंने ये सब बनाया, लिखा, तैयार किया, इससे आपको बेनिफिट मिलेगा। अगर आपके कोई सवाल है, कोई कंफ्यूजन है तो आप बिल्कुल मुझसे पूछ सकते हैं।